रूस के द्वारा Ukraine पर आक्रमण करने के बाद वहाँ रह रहे भारतीय छात्रों के लिए भी काफ़ी कठिनाइयों का सामना करना पड़ रहा है। भारत सरकार अपने तरफ से काफ़ी प्रयास कर रही है कि जितने भी छात्र हैं उन्हें जल्द से जल्द वहाँ से निकाला जाए। उसी कड़ी में Jharkhand के भी कुछ जो बच्चे थे जो कि मेडिकल के की तैयारी के लिए वहाँ गए हुए थे, उनमें से हमारे साथ एक छात्रा है। आपका नाम?
प्रियांशु गुप्ता।
प्रियांशु। प्रियांशु ने भी Ukraine से अभी अभी रांची पहुंची है, तो आइए जानते हैं उनसे कि किस तरह की कठिनाइयों का सामना उन्हें करना पड़ा Ukraine में। कैसा माहौल है वहाँ पर?
वहाँ का माहौल बहुत ही ख़राब है और सबसे पहली बात तो ये थी कि बॉर्डर तक पहुँचना ही मुश्किल था। हमें खुद ही सब कुछ करना पड़ा बॉर्डर तक जाने के लिए और हमने सबने मिल के एक बस की थी और उसके बाद भी हमें आठ किलोमीटर से दस किलोमीटर अप्रॉक्स चल के जाना पड़ा। और बॉर्डर में भी बॉर्डर लाइक क्लोज था तो हमें छः सात घंटे रात भर वहाँ पर वेट करना पड़ा था और फिर सुबह हमारी एंट्री हुई थी फाइनली।
तो आप किस बॉर्डर से, किस बॉर्डर पहुंची थी? क्या कि वहाँ तो
रोमानिया बॉर्डर रोमानिया बॉर्डर से।
तो वहाँ पर इंडिया इंडियन एम्बेसी का क्या रोल था?
इंडियन एम्बेसी तो थी बट मेन प्रॉब्लम था कि बॉर्डर बंद था और वहाँ पर कोई तरीका नहीं था जिससे बच्चों की एंट्री हो सके, इसलिए भीड़ बढ़ते जा रहा था पर बच्चों को एंट्री ही नहीं हो रहा था और दो तीन दिन से बहुत सारे बच्चे वहाँ पर फंसे हुए थे।
तो आ, और कितने लगभग बच्चे आप लोग के साथ जो पढ़ाई कर रहे हैं उसमें लगता है कि फंसे हुए हैं?
अभी तो बहुत सारे बच्चे हैं जो वहाँ पर फंसे हुए हैं और और भी बाकी बॉर्डर्स हैं जहाँ पर बच्चे फंसे हुए हैं फ़िलहाल, और कुछ बच्चे तो बॉर्डर तक पहुँच भी नहीं पाए हैं अभी तक।
तो उसमें आप लोग आप लोग कहाँ पे थे पहले तो ये बताइए।
हम टर्नोपिल से हैं, तो फिर टर्नोपिल से हम बॉर्डर में गए थे रशिया।
वहाँ से कितने दिन का रास्ता था वहाँ पहुँचने में, कितना दिन लगा?
एक दिन का ही था, छः सात घंटे लगे थे हमें अप्रॉक्स पहुँचने के लिए वहाँ पर।
तो जब युद्ध स्टार्ट हुआ तो खाने पीने की क्या दिक्कतें हुई, कुछ ये बताइए।
स्टार्टिंग में कोई प्रॉब्लम नहीं था बिकॉज सारे सामान थे शॉप्स में, तो हमने स्टॉक बना लिया था सब चीज़ों का। पर जब लग रहा था सिचुएशन आउट ऑफ कंट्रोल है तो हमने खुद सोचा कि खुद ही निकलना पड़ेगा बॉर्डर, क्योंकि एम्बेसी से टर्नोपल में कोई बस फ़िलहाल आई नहीं थी हम और कोई और दूसरा ऑप्शन था भी नहीं हमारे पास, तो हमें खुद ही करना पड़ा जो करना था।
जब आपने रोमानिया बॉर्डर पहुंचा तो उसके बाद इंडियन एम्बेसी का क्या रोल था?
इंडियन एम्बेसी तो बहुत टाइम के बाद आई, like situation out of control हो चुका था वहाँ पर, भाग दौड़ हो गया था, फायरिंग हो गया था और सब कुछ आउट ऑफ कंट्रोल हो चुका था। उसके बाद इंडियन एम्बेसी आई, फिर उसने निकाला है कुछ बच्चों को बाहर एंड मैंने तो सुना उसके बाद फिर से सिचुएशन वैसा ही हो गया था, फिर से बॉर्डर बंद था और फिर से बच्चे वेट कर रहे थे वहाँ पर।
Ukraine में सैनिकों के ने आप लोगों के साथ कुछ कॉपरेट किया? Ukraine की सरकार कुछ कॉपरेट की?
हाँ, Ukraine की तरफ से पूरा सपोर्ट था और Ukraine के लोगों ने भी पूरा सपोर्ट किया है हमें।
और रशियन सेना क्या मिली थी आप लोगों को?
नहीं नहीं, हमारे साइड में रशियन सेना नहीं थी।
अच्छा, हमने सुना कि जो पाकिस्तानी बच्चे भी थे वो भी इंडियन फ्लैग लेके जा रहे थे और साथ में इंडियन फ्लैग जिस गाड़ी में था उस पर कोई अटैक वगैरह नहीं हो रहा था, क्या ये सच है?
हाँ, ये रशिया ने खुद ही अनाउंस किया था कि अगर इंडियंस को बाहर निकलना है तो इंडियन फ्लैग लगाना पड़ेगा, तो सबने वही चीज़ यूज़ किया था निकलने के लिए।
क्या पाकिस्तानी लड़के जो थे आपके कलीग्स वगैरह, तो क्या उन लोगों ने भी इसका यूज़ किया?
हाँ, सबने लगाया था, जिस जिसको बॉर्डर जाना था सबने यूज़ किया था वो चीज़।
चलिए, तो रांची पहुंचकर कैसा लग रहा है?
अब बहुत अच्छा लग रहा है, फाइनली पाँच दिनों के बाद हम घर पहुंच गए हैं।
आइए प्रियांशु की माँ से जानते हैं कि क्या लग रहा है, उनकी बेटी फिर से वापस घर आ गई है।
बहुत खुशी लग रहा है। आने के बाद पाँच दिन तो हम लोग बेचैन थे, नींद भी नहीं आ रही थी ठीक से।
तो बेटी से बात हो पा रही थी उस समय?
हाँ, इंटरनेशनल कॉल से बात हो पा रही थी।
उनके पिता से जानते हैं कि कैसा लग रहा था उनको, अब कैसा लग रहा है? उस समय तो काफ़ी टेंशन हुई होगी।
हाँ, उस समय तो बहुत टेंशन था। चार पाँच दिन से खाली टीवी पर ही नज़र थी और बराबर एम्बेसी से और विदेश मंत्रालय से कांटेक्ट में थे। रांची Jharkhand से भी सपोर्ट मिला। लास्टली मालूम चला कि आने वाली है तो टिकट उकट हुआ तो आराम से दिल्ली आ गई। फिर दिल्ली से हम लोग टिकट कटा करके रांची बुला ली। अब आ गई।
इंडियन एम्बेसी में किस तरह से आपको सपोर्ट?
इंडियन एम्बेसी से मालूम चल रहा था फ्लाइट व्लाइट के बारे में, या फिर बता रहे थे कि ऐसा दिक्कत है, बहुत सारे बच्चे फंस गए हैं जिसमें मेरी बेटी भी है, और तो उनको ज़रा सा मैसेज यहाँ से वहाँ कर दिया जाए एम्बेसी को। यूक्रेनियन Ukraine में जो कभी में कीव में एम्बेसी है उसको खबर किया जाए और जल्द से जल्द निकालने का प्रयास किया गया, क्योंकि बॉर्डर में बहुत दिन तक फंस गए थे, मैंने बहुत देर तक फंसे हुए थे।
तो चलिए, अभी आपकी बेटी आ गई है तो आपको कैसा लग रहा है?
आ गई, अब खुशी है। बहुत प्रयास करने के बाद आई है, बहुत ही एक ज़्यादा परिश्रम करके ही आई है।
चलिए, एक काफ़ी डिफ़िकल्ट सिचुएशन थी जिसमें से सकुशल वापसी वाकई में सुखद है और हम तो यही चाहेंगे कि जितनी से जल्द से जल्द युद्ध खत्म हो, क्योंकि युद्ध किसी भी समस्या का समाधान नहीं है और इससे केवल परेशानी ही बढ़ सकती है। कैमरा पर्सन विकास के साथ प्रोजेस, न्यूज बाइस्कोप, रांची।